अफ्रीकी देश कांगो में बार भुसकलन एक सोचेतर मौते एक ही परिवार के ग्यारे बच्चों की मौत कई लोग मल्वी में दबे स्कूल एस्पिताल बहे गए अफ्रीकी देश कांगो में दो दिन से जारी भारी बारिश के कारण भुसकलन हो गया और बार आ गई अब तक 170 से जादा लोगों की मौत हो चुकी है रोल्टर्स की रिपोर्ट के मुदाबिक साउथ कीवू प्रांध में कालहे इलाके में चार माई को एक नदी का जलिस्तर बढ़ने से बार आ गई इस वज़ा से बुशोशू और न्यायमू कूंबी गाउ में पानी भर गया न्यायमू कूंबी गाउ में रहने वाले मुपेंडा ने कहा बार से पुरे गाउ में दबाई मच गई मेरी माँ मेरे 11 बच्चे भी बह गई वो जिन्दा नहीं बचे एक अन्य सक्ष ने कहा बार बुसकलन से हमारा जीवन अस्त बेस्त हो गया है हम सब मलवे में अपनों को ढूंड रहे हैं लोग खुले में सोने और रहने के लिए मजबूर हो गए हैं कई लाकों में रेस्क्य में लोगों की मदद कर रही है उनके पास एक दिन में 56 से जादा पेशेंट्स आ रहे हैं इन में से 80 प्रतिशत लोगों को प्रेक्चर हुए हैं कांगों के पड़ोसी देश रवांडा में भी बारी तभाई हुई है दो मई से शुरू हुई बारिश ने यहां भी बार और तक 130 लोगों की मौत हो चुकी है 5,000 से जादा घर तबाह हो गए है एक रिपोर्ट की मताबिक पश्यमी प्रांत में करीव 17,60 के 26 ब्रिज पूरी तरह से तबाह हो गए सरकार ने प्रभावित इलाकों में मदद के लिए रहत सामगरी भेजी है रैस्क्यू ओपरेशन भी ज सारी है